हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल डिस्ट्रिक्ट ज्ञान में। तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो 10th और 12th क्लास की जो बोर्ड की एग्ज़ाम की जो डेट शीट है वो जारी कर दी गई है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको 10th और 12th क्लास की जो फाइनल Practical date sheet है उसके बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम है वो 13 जनवरी से शुरू होंगे। तो किस स्ट्रीम के जो एग्ज़ाम है वो 13 जनवरी से शुरू होंगे या किन स्ट्रीम के जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है वो शुरू होंगे, उसके बारे में आज की इस वीडियो में आपको सारी जो जानकारी है वो मिलने वाली है। तो अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो प्रैक्टिकल की जो डेट शीट है वो जारी की गई है। तो यहाँ पर बताया गया है कि 13 जनवरी से जो प्रैक्टिकल की जो परीक्षाएँ हैं वो शुरू हो जाएंगी 10th और 12th क्लास की। तो यहाँ पर बताया गया है कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से 10वीं और 12वीं कक्षा के जो 2024 में जो फाइनल एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें प्री वोकेशनल, वोकेशनल और एन एस क्यू एफ सब्जेक्ट की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 13 जनवरी से लेकर 29 जनवरी तक करवाई जा रही हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो एन एस क्यू एफ जो स्ट्रीम होगा या फिर जो प्री वोकेशनल स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स हैं उनके जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम हैं वो पहले होंगे। तो अगर हम बाकी स्ट्रीम्स की बात करें तो उनके जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम है वो रिटन एग्ज़ाम के बाद हो गए, यानी कि 30 मार्च के बाद होंगे। और 10th क्लास के जो हैं वो रिटन एग्ज़ाम के बाद प्रैक्टिकल एग्ज़ाम जो है वो शुरू हो जाएंगे। बट प्री वोकेशनल और एन एस क्यू एफ सब्जेक्ट जिन्होंने रखा है उनकी जो प्रैक्टिकल परीक्षा है वो 13 जनवरी से 29 जनवरी तक करवाई जाएगी। इसके संबंध में स्कूल हेड्स हैं उनको भी प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए जो डेट्स हैं वो स्टूडेंट्स को नोट करवाने के लिए बता दिया गया है, ताकि कोई भी जो स्टूडेंट्स है इस परीक्षा को देने के लिए ना रह जाए, क्योंकि जो एन एस क्यू एफ स्ट्रीम है और जो प्री वोकेशनल स्ट्रीम है उन स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का ही ये जो एग्ज़ाम है वो होना है। तो उनकी जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम है वो पहले होंगे। तो इसके अलावा आपके जो प्रैक्टिकल की परीक्षाएं हैं जो एन एस क्यू एफ स्ट्रीम है और जो प्री वोकेशनल स्ट्रीम है उनके 13 जनवरी से 29 जनवरी तक, अ, जो एग्ज़ाम है वो चलेंगे। तो यहाँ पर आप न्यूज़ में भी देख सकते हैं कि मनमीत सिंह भट्ठल ने जानकारी देते हुए बताया है कि 10वीं और 12वीं कक्षा के जो annual pre vocational vocational N S Q F की जो प्रैक्टिकल परीक्षाएं हैं वो 13 जनवरी से 29 जनवरी तक करवाई जानी है। तो इनकी जो जान, इसकी जो जानकारी है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। तो नेक्स्ट उन्होंने बताया है कि ये जो प्रैक्टिकल की परीक्षाएं हैं ये कोविड नाइन्टीन की जो इंस्ट्रक्शन है उसको ध्यान में रखते हुए जो परीक्षाएं हैं वो करवाई जाएँ। तो ये सिर्फ N S Q F pre vocational और वोकेशनल स्टूडेंट्स के लिए है। बाकी जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनकी जब प्रैक्टिकल डेट शीट आएगी तो वो भी मैं अपने वीडियो के जरिए ज़रूर आपको अपडेट करवा दूंगा। तो अगर चैनल में नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, जिससे जब प्रैक्टिकल की डेट शीट आएगी तो आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। जल्दी मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।